Good morning. Today is 14 of Feb 2017 and we are going to discuss the articles of The Hindu. सबसे पहले देखते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ऊपर जो ये आर्टिकल है ये राजनीति से प्रेरित ये आर्टिकल है, तो हम इसे नहीं डिस्कस करने वाले हैं। नीचे का जो आर्टिकल है North Korea से रिलेटेड ये आर्टिकल है, तो ये आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसे हम डिस्कस करेंगे। और जो बीच का आर्टिकल है, दोबारा से बजट से रिलेटेड काफ़ी आर्टिकल्स हमने डिस्कस किए, फिर भी ये बजट से रिलेटेड आर्टिकल काफ़ी दिनों के बाद आया, तो इसे हम थोड़ा सा देखेंगे, काइंड ऑफ रिवीजन हो जाएगा हमारा। तो ये आर्टिकल है जो ट्रंप जिस प्रकार की पॉलिसीज अपना रहे हैं ऐसे वगैरह के लिए आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो सकता है। वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसे हम डिस्कस करेंगे। नीचे का आर्टिकल उत्तराखंड राजनीति से प्रेरित आर्टिकल है, तो नहीं देखेंगे। और यहाँ का आर्टिकल भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। यूएस के एजुकेशन सिस्टम, प्रोटेक्शनिज्म, ग्लोबलाइजेशन, इस तरह की जो बात है यूएस के अंदरूनी बात है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन इसके अलावा हम तीन आर्टिकल्स आज अलग से डिस्कस करने वाले हैं। दो आर्टिकल्स इकोनॉमिक्स टाइम्स के, और आज ट्यूसडे है, मंगलवार को सी राजा मोहन का आर्टिकल आता है इंडियन एक्सप्रेस के अंदर, उसे भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो आर्टिकल है North Korea से रिलेटेड ये आर्टिकल है। देखिए, अगर North Korea को लोकेशन को देखें तो यहाँ पर North Korea की लोकेशन है और कोरियन पेनिनसुला ये है, नीचे है साउथ कोरिया और ऊपर है North Korea. और यहाँ पे देखिए ये सारा जापान है। जानबूझ के जो है मैपिंग नहीं की गई है क्योंकि इससे याद हो जाएगा आपको। ऊपर North Korea, नीचे साउथ कोरिया, यहाँ पे जापान और यहाँ पे चाइना है और ऊपर रशिया है। ठीक है, खाली मैप फिल करके याद हो जाती है चीज़ें। थोड़ा देखिए हम कोरिया का इतिहास खंगालने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा बेसिक्स। देखिए, पहले 1944 से पहले जो कोरिया का पूरा पूरा पेनिनसुला था, इनकी जो इतिहास है थोड़ा बहुत हमारे इतिहास से मिलता है। इंडिया और पाकिस्तान का जैसे बंटवारा हुआ था, वैसे ही कोरिया का बंटवारा हुआ था North Korea और साउथ कोरिया के बीच में। अगर हम इतिहास देखें तो देखिए 1944 से पहले ये जापान के गुलाम थे, जापान की कॉलोनी थी जो कोरिया पेनिनसुला था। बाद में सेकेंड वर्ल्ड वार में आपको याद होगा जापान की हार हुई। जापान की हार के बाद में ये एरिया, आधा एरिया यहाँ पे देखिए जापान की हार हुई 1944 में, तो ऊपर का जो एरिया था वो रशिया ने उसको कैप्चर कर लिया और नीचे के एरिया में यूएस की फोर्सेज आ गई। समझ गए, आधा आधा रशिया और यूएस ने डिवाइड कर लिया चार साल तक। 1948 में फिर क्या हुआ, रशिया यानी सोवियत यूनियन उस टाइम पर इसका नाम था, सोवियत यूनियन कोरिया को छोड़ के चला गया, यानी North Korea आज़ाद हो गया, सोवियत यूनियन की फोर्सेस वहां से चली गई। जैसे ही वो North Korea आज़ाद हुआ, North Korea ने साउथ कोरिया पर अटैक कर दिया यूनिफाई करवाने के लिए, क्योंकि ये अलग अलग हो गए थे, दो भाई थे, इंडिया और पाकिस्तान की तरह बिछड़ गए थे। लेकिन North Korea ने कहा कि हम दोनों फिर से एक हो जाएंगे, अटैक कर दिया साउथ कोरिया पर। साउथ कोरिया में वहां पर यूएस की फोर्सेस थी, तो यूएस की फोर्सेस ने वहां पे देखिए, अगर इंडिया की भूमिका की बात करें तो जैसे ही North Korea ने अटैक किया था साउथ कोरिया पे, इंडिया ने रेजोल्यूशन पास करके इस बात का विरोध किया था। और इंडिया की एक अहम भूमिका मानी जाती है कि North Korea और साउथ कोरिया के पीस एफर्ट्स में इंडिया ने काफ़ी अहम योगदान उस टाइम पर दिया था।
फिर बाद में जो यूएस थे, यूएस की फोर्सेस ने एक तरह से पीछा करना स्टार्ट किया North Korea को और कहा कि आप क्यों अटैक कर रहे हो साउथ कोरिया पे। तो पीछे चलते चलते साउथ कोरिया में वहाँ पे जो यूएस की फोर्सेस का मुकाबला चाइना की फोर्सेस से हुआ, चाइना की फोर्सेस भी वहाँ पे आ गई थी। उस टाइम पर आपको याद होगा कि यूएस और चाइना की भी नहीं बनती थी। जो असली यूएस ने कहा था कि असली जो चाइना है वो ताइवान है और जो मेनलैंड चाइना चाइना है उसको यूएस ने रिकॉग्नाइज तक नहीं किया था। तो वहाँ पे भी बाद में इंडिया ने जो चाइना को सपोर्ट किया था, क्योंकि उन्होंने कहा था कि यूएस को जरूरत नहीं है कि अपनी फोर्सेस वहाँ पे North Korea के अंदर ले, लेकर जाएं। तो इंडिया का अलग अलग स्टैंड रहा, दो बार लड़ाई हुई, दोनों बार अलग अलग स्टैंड रहा। फिर आखिरकार एक तरह से उन्नीस सौ तिरपन में एक जो कोरियन वार था ये खत्म हो गया। बाद में अब देखिए क्या हुआ, वार तो खत्म हो गया, लेकिन जो ऊपर की North Korea की जो आइडियोलॉजी है, उनकी आइडियोलॉजी रही कम्युनिस्ट, रशिया टाइप की आइडियोलॉजी है, डिक्टेटर द्वारा रूल किया जाता है इस देश को। अभी फिलहाल के डिक्टेटर जो हैं ये किम किम डिक्टेटर हैं, काफ़ी यंग इनकी एज है, काफ़ी एक तरह से अगर आसान भाषा में कहूँ तो थोड़ा सनकी इनको कहा जाता है। किस प्रकार से डिसीजन लेंगे पता नहीं लगता, मतलब कुछ भी इसेंट्रिक टाइप के डिसीजन ये ले सकते हैं। नीचे का जो एरिया था साउथ कोरिया, वहाँ पर साउथ कोरिया में काफ़ी प्रगति हुई। उन्नीस सौ सतानवे में एशियन टाइगर्स, एशियन टाइगर्स में भी साउथ कोरिया का नाम आता था। अब देखिए एक तरह से साउथ कोरिया तो डेवलप्ड कंट्रीज की श्रेणी में भी आने लगा है, लेकिन ऊपर का जो एरिया है North Korea काफ़ी गरीबी। अगर थोड़ी हम बात करें कि किस प्रकार का ये देश है तो मैं आपको थोड़े से इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इसके बारे में, North Korea के बारे में बताना चाहूँगा। North Korea में देखिए इंटरनेट नहीं है, इंटरनेट नहीं है। अगर इंटरनेट वहाँ पे थोड़ा बहुत है तो वहाँ पे सिर्फ गवर्नमेंट की वेबसाइट चलती हैं। दूसरा, वहाँ का खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम भी नहीं है। जैसे हम विंडो विंडो इस्तेमाल करते हैं कंप्यूटर में, ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा विंडो है, माइक्रोसॉफ्ट का है, वहाँ पे उनका खुद का विंडो है। वहाँ पे अगर कोई टूरिज्म यानी टूरिस्ट वहाँ पे जाता है तो उस एयरपोर्ट पे एयरपोर्ट पे ही उनका फ़ोन जब्त कर लिया जाता है। और यानी पूरे देश में North Korea में तभी घूमना अलाउड है बिना मोबाइल के। आप गरीब लोगों की वहाँ पे फ़ोटो नहीं खींच सकते क्योंकि एक्सट्रीम पॉवर्टी है North Korea के अंदर में। सबसे अलग, पूरी दुनिया में सबसे अलग, सबसे ज़्यादा आइसोलेशन, मतलब जो इनका कैलेंडर है वो भी कैलेंडर जो इनके लीडर थे, इनके फादर या फिर ग्रैंडफादर, उनकी जन्म या मृत्यु दिवस पर के हिसाब से कैलेंडर चलता है वहाँ पे। जैसा अपना तो कैलेंडर एक जनवरी से स्टार्ट होता है या फिर फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से स्टार्ट होता है, वहाँ पे बिल्कुल ऐसा नहीं है। तो अब चलते हैं इन्होंने आखिरकार किया क्या है। सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन किस तरह का आ सकता है, आपको पूरा आर्टिकल क्लियर हो जाएगा। North Korea एक तरह से डिप्लोमेटिक चैलेंज बन चुका है, ना सिर्फ यूएस के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए। हम कैसे North Korea जो बार बार न्यूक्लियर मिसाइल्स का परीक्षण करता है, इस चीज़ को कैसे काउंटर करें। तो अब चलते हैं आर्टिकल की तरफ में। देखिए कंटेक्स्ट ये है कि <clears throat> ये इन्होंने मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया North Korea ने, और एक तरह से जो रेकलेस प्रोवोकेशन, रेकलेस होता है लापरवाह, एक तरह से जो इनके लीडर है किम, जिन्हें हमने अभी कहा था कि एक तरह से स्ट्रेंज डिसीजंस ये लेते हैं, तो इन्होंने ये डिसीजन लिया तब जबकि जो ट्रंप है वो अभी जापान की विजिट पे हैं। जापान आपको पता हो कि यहाँ पे देखिए बिल्कुल इनका पड़ोसी देश है और ये इन्हीं के अधीन था ये पहले उन्नीस सौ चौवालीस से पहले, ये जापान है।
और उसके बाद में आता है कि देखिए, और ऐसा भी ऐसा भी बिल्कुल नहीं है कि पहली बार North Korea ने इस प्रकार की बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है। इससे पहले भी काफ़ी बार, पिछले साल की अगर बात करें तब भी इन्होंने इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया था और उसकी रेंज इतनी ज़्यादा था कि वो यूएस तक भी वार कर सकते हैं, यूएस तक भी उस मिसाइल को छोड़ सकते हैं। जब भी देखिए North Korea इस तरह की टेस्ट करता है, न्यूक्लियर मिसाइल्स के टेस्ट करता है, तब तब सैंक्शंस लगाए जाते हैं हर बार। यानी बाकी जो एलाइज कंट्री हैं यूएस के, जापान, साउथ कोरिया, जिनको खतरा है North Korea से, वो सब इस बात का एक तरह से क्रिटिसाइज करते हैं, कंडेम करते हैं। और United Nation Security Council councils ने भी कई बार इन पर सैंक्शंस लगाए हैं। लेकिन इस तरह के सैंक्शंस का कोई असर होता नहीं है North Korea पे, क्योंकि ये जितना सैंक्शंस लगाए जा सकते थे उतने सैंक्शंस लगाए जा चुके हैं, लेकिन फिर पर इन, फिर भी इन पर कोई असर पड़ता नहीं है। और दूसरा, इनको जितना आइसोलेशन कर सकते थे दुनिया से, बल्कि उसका बुरा ही इफेक्ट पड़ता है। और ऐसा भी नहीं है कि देखिए इन्होंने जो यूएस के प्रेसिडेंट, मतलब नए चुने जाने, जब जब भी यूएस के प्रेसिडेंट नए चुने जाते हैं तब तक ये अपनी पावर यानी एक तरह से एग्रेशन दिखाने के लिए न्यूक्लियर मिसाइल का परीक्षण करते हैं। पिछली बार देखिए ओबामा जब चुने गए थे 2009 में, तब भी इन्होंने अंडरग्राउंड न्यूक्लियर ब्लास्ट किया था। तब भी ओबामा ने उस टाइम पर जो इंटरनेशनल सैंक्शंस थे उनको टाइटन कर दिया था, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना दिया था, ज़्यादा स्ट्रिंजेंट बना दिया था। लेकिन फिर भी कोई असर इन पर नहीं होता है। अब ट्रंप अब ट्रंप नए चुने गए हैं और तब भी इन्होंने एक तरह से अपना एग्रेशन दिखाने के लिए न्यूक्लियर मिसाइल का परीक्षण किया। लेकिन देखिए अब ट्रंप की जिस प्रकार की बातें थे पूरी कैंपेन के दौरान देख लीजिए या फिर उसके बाद में भी देख लीजिए, North Korea तो ट्रंप की प्रायोरिटी पर भी नहीं थे। कुछ ऐसी कुछ एकदम से स्ट्रिक्ट स्टेटमेंट नहीं दी उन्होंने North Korea के खिलाफ में, तो वो भी एकदम से हैरान हो गए। और फिलहाल उन्होंने एक तरह से रिस्ट्रेंट रखा। अभी थोड़े दिन पहले की बात है, पिछले हफ्ते की, जब ईरान ईरान ने जब न्यूक्लियर मिसाइल का परीक्षण किया था तो ट्रंप ने जवाब दिया था, उनको नोटिस पर रख दिया था, सैंक्शंस लगाए थे। लेकिन अभी तक North Korea के खिलाफ में अभी तक ट्रंप कुछ नहीं बोले हैं जब से उन्होंने ये परीक्षण किया है। और देखिए उनको ट्रंप को भी पता है कि ईरान तो न्यूक्लियर वेपन्स बनाने वाला था और North Korea के पास में तो न्यूक्लियर वेपन्स हैं, तो अगर इसकी बात करें North Korea की तो सोच समझ के डिसीजन लेना पड़ेगा, मतलब बिना सोचे समझे आप कुछ कर नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास में न्यूक्लियर वेपन्स हैं। और देखिए जैसे हमने पहले डिस्कस किया अभी कि जितना कुछ इनको आइसोलेशन में ला सकते थे, जितने इनके खिलाफ में सैंक्शंस लगाए जा सकते थे वो सब लगा के देख लिए, लेकिन फिर भी ये नहीं मानते North Korea वाले। और एक ऑप्शन अब ये हो सकता है कि चाइना चाइना इनका पड़ोसी देश है और अभी भी इनका थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस North Korea पर है और थोड़ी बहुत बात ये चाइना की मानते हैं। तो एक कोशिश ये कर सकती है वर्ल्ड कम्युनिटी या फिर खास करके यूएस कि चाइना को साथ लेके चला जा सकता है कि वो North Korea को मनाएं कि आप इस तरह के जो मिसाइल के परीक्षण है मत कीजिए। और लास्ट में जो बात आती है कि देखिए सैंक्शंस वगैरह से का कुछ होता नहीं है, सैंक्शंस तो तभी काम आते हैं जब कैरेट एंड स्टिक की पॉलिसी आप अपनाते हो। कैरेट एंड स्टिक की पॉलिसी आपको याद होगा इंडियन फ्रीडम फॉर स्ट्रगल में हमारे कांग्रेस जब स्ट्रगल कर रही थी फ्रीडम के लिए तो ब्रिटिश अपनाते थे कैरेट एंड स्टिक की, कैरेट मॉडरेट्स के लिए और स्टिक एक्सट्रीमिस्ट के लिए। तो कहते हैं ये सैंक्शंस की पॉलिसी तो तभी काम करती है और यहाँ पे तो बात करने की जरूरत है और प्रोवोकेशन से काम चलेगा। मतलब अगर North Korea के प्रोवोकेशन को काउंटर करना है तो रैशनल अप्रोच की आवश्यकता है और बात करनी ही पड़ेगी आखिर में।
तो ये पूरा आर्टिकल था। देखिए, North Korea के अगर इंडिया के साथ बात करें तो इंडिया के साथ उनके रिलेशन ठीक ठाक हैं। हम काफ़ी एड देते हैं उनको, काफ़ी उनकी फूड सिक्योरिटी के लिए हम कंट्रीब्यूट करते हैं। उनका जो पैनल वगैरह है टाइम टू टाइम हमारे देश में विजिट करने के लिए आता है, क्योंकि हमारे दोनों कोरिया देश के साथ में रिलेशंस अच्छे हैं। हमने इनके बीच में उन्नीस सौ तिरपन में शांति स्थापित करने की कोशिश करी थी, इसलिए हमारी इमेज ठीक ठाक है North Korea के अंदर भी। और दूसरी बात करें तो देखिए, एक चाइना भी अलग से एक फैक्टर है, तभी यहाँ पे एक तरह से इन पे सैंक्शंस का असर नहीं होता। क्योंकि देखिए, जब भी इन पे सैंक्शंस लगाए जाते हैं तो कोई देश ऐसे सर्वाइव नहीं कर पाएगा। हालांकि देखिए, ये सर्वाइव कर रहे हैं, काफ़ी गरीबी में सर्वाइव कर रहे हैं, फिर भी चाइना के साथ ये ट्रेड करते हैं। कुल मिला के जो चाइना है इन इनके साथ में ट्रेड करता रहता है और सैंक्शंस को नहीं मानता, तो चाइना को तो साथ में लेके चलना ही पड़ेगा। और दूसरी बात यह है कि चाइना इनको एक तरह से इंस्टेबल भी नहीं होने देता North Korea को, क्योंकि चाइना को पता है कि North Korea में कुछ भी गलत हुआ तो माइग्रेंट्स आएंगे बहुत ज़्यादा चाइना के अंदर में, क्योंकि इनका बॉर्डर मिलता है देखिए। तो इसलिए चाइना कभी भी इस बात को नहीं मानेगा कि किसी तरह का अटैक करें North Korea के अंदर में बाकी जो वर्ल्ड की फोर्सेज या फिर नाटो वगैरह या फिर यूएस है। और वैसे भी नहीं करेंगे नाटो वाले तो, क्योंकि इनके पास में न्यूक्लियर वेपन्स हैं। इराक, ईरान उनकी बात अलग थी, इनके लीडर हैं वो एक तरह से किसी किसी भी तरह के डिसीजंस लेते हैं, ये इनका कुछ पता नहीं लगता, इसलिए न्यूक्लियर यानी अटैक वगैरह का ऑप्शन तो है ही नहीं। चलिए अगले आर्टिकल की तरफ हम चलते हैं। <clears throat> अगला जो आर्टिकल है बजट से रिलेटेड ये आर्टिकल है और एक तरह से दोबारा से एनालिसिस है बजट का, लेकिन उसमें से एक मुख्य क्वेश्चन जो बन सकता है वो इस तरह का बन सकता है कि हमारी जो टैक्स टू जीडीपी है वो काफ़ी कम है, यानी हमारी जीडीपी में जो टैक्स का परसेंटेज है, जितना टैक्स हमारी जो गवर्नमेंट रिसीव करती है लोगों से, वो काफ़ी कम कंट्रीब्यूशन है टैक्स का। कैसे स्टेप्स लिए जा सकते हैं कि हम टैक्स रेवेन्यू को बढ़ा पाने में सक्षम हों? तो देखिए, अगर जिन परिस्थितियों में बजट आया अगर उसकी बात की जाए तो नोटबंदी अभी अभी आई थी और नोटबंदी का इफेक्ट खास करके आईएमएफ और दूसरी एजेंसीज ने माना। आईएमएफ ने हमारी जो ग्रोथ रेट का प्रोजेक्शन था उसको घटा दिया। इकोनॉमिक सर्वे ने भी माना कि नोटबंदी का कहीं ना कहीं एडवर्स इफेक्ट यानी गलत प्रभाव पड़ेगा हमारे देश की ग्रोथ पर। और दूसरी परिस्थितियां ऐसी है कि जीएसटी अभी तक आया नहीं है और उसके अलावा बजट को देखिए एक महीने एडवांस कर दिया गया। तो इन दो तीन कारणों से क्या हुआ, अभी हमारे पास में डेटा नहीं है, स्ट्रॉन्ग डेटा नहीं है कि कितना रेवेन्यू हम रिसीव करने वाला है, कितना हमारा एक्सपेंडिचर रहेगा। हालांकि है डेटा, लेकिन वो फर्म डेटा नहीं है, मतलब एक मजबूती से हम नहीं कह सकते कि ऐसा ही होगा, क्योंकि एक महीने पहले हो गया ना बजट, तो एस्टिमेशन में थोड़ा हमें एक तरह से हम जल्दबाजी करी और पूरा डेटा हमारे पास नहीं था जिसके बेस पे हम प्रोजेक्शन कर सकें। उसके अलावा परिस्थितियाँ ऐसी थी कि इस बार पहली बार रेल बजट भी नहीं आया था, तो इन परिस्थितियों में बजट आया। <clears throat> देखिए, वैसे तो अब इलेक्शन से ठीक पहले जब बजट आया तो काफ़ी तरह के अनुमान लगाए जा रहे थे कि सरकार इस बजट को यूज कर सकती है इलेक्शन जीतने के लिए या फिर अपनी इमेज सुधारने के लिए।
और इवन ईसी इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट ने भी अलाउ किया सरकार को कि आप बजट पेश कीजिए। तो वो थोड़ा तो देखिए ट्वीकनेस का दिखा सकते थे, यानी कुछ तो अपनी चालबाजी दिखा सकते थे कि वो इलेक्शन कमीशन की नज़र में आए बिना कुछ ऐसी स्कीम्स की वो डिक्लेरेशन कर देते कि ताकि यूँ कहकर कि वो ज़रूरी हैं बजट के लिए, लेकिन उन्होंने फिर भी नहीं ऐसा किया। पॉपुलिज्म पॉपुलिज्म का मतलब होता है लोक लुभावनवाद, मतलब सरकार जब ऐसी पॉलिसी चलाती है जिससे जो इकोनॉमी के लिए तो नुकसानदायक होती हैं लेकिन लोग उसे पसंद करते हैं, जैसे फ्री की सब्सिडी, फ्री की चीज़ें, इसको कहते हैं लोक लुभावनवाद। तो ओवरऑल इंप्रेशन ऐसा गया कि अब इस साल सरकार ने ऐसा कुछ भी नहीं किया जिससे कि ऐसा मतलब ऐसा माना जाए कि उन्होंने इलेक्शन के लिए बजट पेश किया है। कोई खास नई स्कीम्स नहीं, कोई पटाखे वगैरह नहीं, कुछ भी नहीं, नई ट्रेन भी नहीं चलाई। और खास करके सरकार ने यह माना कि इस बार की इकोनॉमी जैसे चल रही है उसको वैसे ही चलने दिया जाए एक बार इस साल, और एडिशनल इंटरफेरेंस सरकार की तरफ से कम से कम की जाए, ऐसा उन्होंने माना। और देखिए अब फिस्कल डेफिसिट और बजट डेफिसिट की हम बात करें तो फिस्कल डेफिसिट क्या होता है। देखिए फिस्कल डेफिसिट को अगर आप समझना चाहते हो तो देखिए आप एक दुकानदार की दृष्टिकोण से इसे समझिए। दुकानदार आपको पता है दुकान में माल रखता है, काफ़ी खर्चा उसका दुकान में होता है और रेवेन्यू भी काफ़ी आता है। उसी प्रकार से सरकार का सिस्टम है, सरकार भी एक प्रकार एक प्रकार से अपनी दुकान चला रही है। सरकार को भी काफ़ी एक्सपेंडिचर होता है सरकार का और रेवेन्यू भी काफ़ी होता है सरकार का। तो एक्सपेंडिचर माइनस में रेवेन्यू या फिर रेवेन्यू माइनस में एक्सपेंडिचर, कुछ भी मान लीजिए, उल्टा सीधा होगा तो फिस्कल डेफिसिट हो जाएगा, फिर फिस्कल सरप्लस हो जाएगा। जब रेवेन्यू ज़्यादा हो एक्सपेंडिचर से तो वो फिस्कल सरप्लस होता है, जब एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो रेवेन्यू से यानी खर्चा ज़्यादा कमाई कम तो वो फिस्कल डेफिसिट होता है। लेकिन इसमें एक बात ध्यान देने योग्य है, प्रीलिम के लिए हमेशा याद रखना, बोरोइंग ऐड नहीं करते फिस्कल डेफिसिट में। ऐसा नहीं, देखिए दुकानदार के दृष्टिकोण से समझिए, मान लीजिए दुकानदार का जो है रेवेन्यू ज़्यादा है और एक्सपेंडिचर कम, एक्सपेंडिचर ज़्यादा है रेवेन्यू कम है, लेकिन इसमें वो बोरोइंग ऐड नहीं करेंगे। बोरोइंग का मतलब समझ रहे हो ना, ऐसा नहीं कि आपने जो रेवेन्यू दिखाया है, आपने जो फ़ायदा दिखाया है, दुकानदार ने आ, किसी से लोन ले लिया और वो दिखा दिया, उसको फ़ायदा दिखा दिया, नहीं, ऐसे नहीं कर सकते आप। बोरोइंग नहीं दिखा सकते फिस्कल डेफिसिट में। आपको किसी भी चीज़ से उधार वगैरह आपने किसी से ली है वो नहीं काउंट करोगे आप रेवेन्यू में। तो ये फिस्कल डेफिसिट की डेफिनेशन, इसे याद रखिए। अब देखिए फिस्कल डेफिसिट का थोड़े से अगर आपको बताऊं तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, ध्यान से सुनना इसे। देखिए डेवलपिंग कंट्रीज़ को हमने आर्टिकल्स डिस्कस किए थे कि डेवलपिंग कंट्रीज़ को थोड़ा बहुत फिस्कल डेफिसिट रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि ऐसे कहा जाता है कि अभी थोड़ा बहुत फिस्कल डेफिसिट रख लेंगे, कोई बात नहीं, थोड़ा खर्चा ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन धीरे धीरे हमारी इकोनॉमी ग्रो करेगी तो बाद में वो खर्चा दे देंगे उधारी से। अभी यानी कहने का मतलब ये है कि अब उधार लेके खर्चा बढ़ा देते हैं क्योंकि अभी हमें जरूरत है बिजनेस को आगे बढ़ाना है, यानी हमारे देश का इंफ्रास्ट्रक्चर को आगे बढ़ाना है। जब हमारा देश आगे बढ़ जाएगा तब वो जो अभी उधारी ले रहे हैं वो चुका देंगे बाद में। तो इस तरह की बात है, यानी फिस्कल डेफिसिट थोड़ा बहुत अच्छा होता है डेवलपिंग कंट्रीज के लिए क्योंकि ये देश की ग्रोथ रेट लाने में सहायता प्रोवाइड करता है। जैसे अमेरिका का एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको।
अमेरिका ने फर्स्ट सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान में काफ़ी फिस्कल डेफिसिट अपना बढ़ाया, क्योंकि वार के दौरान में आपको पता है कि हथियारों की काफ़ी खपत हुई, काफ़ी प्रोडक्शन हुई, तो बाद में उसने खर्चा बढ़ा लिया। लेकिन बाद में देखिए इस खर्चे को बढ़ाते बढ़ाते अमेरिका इतना ज़्यादा ग्रो कर गया कि उसने अपने पुराने लिए हुए उधार को आसानी से चुका दिया। तो यही बात है। लेकिन फिस्कल डेफिसिट कई बार अगर हम देखिए फिस्कल डेफिसिट का यूज़ करके, यानी उधारी ज़्यादा ले ली, लेकिन उस उधारी का यूज़ कर रहे हैं हम सब्सिडीज़ के लिए, छोटे मोटे खर्चों के लिए, और उस उधारी का यूज़ हम इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रोड्यूस करने के लिए नहीं ले रहे हैं, तो ये नुकसानदायक है। समझ गए? तो ये बात है पूरी। तो अब देखिए ये है कि फिस्कल डेफिसिट का टारगेट था। अब नोटबंदी के बाद में काफ़ी उम्मीद की जा रही थी कि सरकार है वो फिस्कल स्टिमुलस लाएगी। फिस्कल स्टिमुलस का मतलब फिस्कल डेफिसिट को बढ़ाएगी और बढ़ा के जो पैसा आएगा वो जनता के पास में आएगा, और जनता के पास में आएगा तो आपको पता है डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो बिजनेस ज़्यादा आएंगे और इकोनॉमी ग्रो करेगी। लेकिन एक लेवल के बाद में जो फिस्कल डेफिसिट है ना काफ़ी नुकसानदायक कर, कर देता है। आपको याद होगा 1990 के दौरान में जो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस हुए थे, हमारी इकोनॉमी बिल्कुल ध्वस्त होने की कगार पर थी, इसलिए ज़्यादा फिस्कल डेफिसिट अच्छा नहीं होता। तो इस बार काफ़ी उम्मीद और डिमांड की जा रही थी कि नोटबंदी हो गई है और नोटबंदी के बाद में जॉब्स काफ़ी गई हैं, इकोनॉमी को आगे बढ़ाने की जरूरत है, तो आप फिस्कल स्टिमुलस लाइए, यानी फिस्कल डेफिसिट को बढ़ने दीजिए। लेकिन गवर्नमेंट ने जो काम किया, प्रूडेंस से काम किया, विवेक से काम किया, फिस्कल विवेक से। गवर्नमेंट को लगा कि देखिए इतना भी नहीं बढ़ना चाहिए, हमारी इकोनॉमी की सिचुएशन बहुत ज़्यादा खराब हो जाएगी, इसलिए उन्होंने लिमिटेड बढ़ाया। यानी वैसे तो देखिए F R B M act जो एक एक्ट है, जो पार्लियामेंट का एक्ट है, जो सरकार को कहता है कि आपको फिस्कल डेफिसिट जो है पर्टिकुलर दायरे में रखना है, उसके हिसाब से 17-18 में जो फिस्कल डेफिसिट होना चाहिए था 3% होना चाहिए था, और जबकि लोग डिमांड कर रहे थे कम से कम इसे 3.5% ले जाओ ताकि डिमांड बढ़ जाएगी इकोनॉमी की। सरकार ने बीच का रास्ता निकाला, सरकार ने इसको 3.2% रखा। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर की बात करें तो भी इसमें मॉडरेट ही, एक तरह से कमी ही आई अगर बात की जाए तो। एक्सपेंडिचर देखिए पिछले साल था हमारा 12%, लेकिन इस बार एक्सपेंडिचर जो बजट में दिखाया गया है वो होगा 6.6%, यानी काफ़ी कम 12% जो पिछले साल से अगर कंपैरिजन इसका किया जाए तो। ग्रोस टैक्स रेवेन्यू की बात की जाए तो पिछले साल इसका 17% एक्सपेंशन हुआ था, लेकिन इसी सा, इसका एक्सपेंशन इस साल सिर्फ 12.2% है। इसका मुख्य कारण क्या है? मुख्य कारण ये है कि देखिए पिछले साल क्या था, ऑयल प्राइसेस काफ़ी कम थे, तेल के प्राइसेस कम थे, हमें मतलब सस्ता तेल मिल रहा था जो मिडिल ईस्ट से, लेकिन इस बार तेल के प्राइसेस बढ़ गए हैं। तेल के प्राइसेस बढ़ गए हैं तो पहले क्या था देखिए, पहले तेल के प्राइसेस कम थे तो हम क्या थे, कम थे, और लेकिन हमने जो डोमेस्टिक में थे ना, डोमेस्टिक में हमने बढ़ाए हुए थे प्राइसेस, यानी ज़्यादा हमने कम नहीं किया था। तो एक्साइज ड्यूटी का काफ़ी फ़ायदा हमें पिछले साल हो रहा था, लेकिन इस बार हमें खुद ही महंगा मिल रहा है तेल, तो जनता को हम उसी रेट पे दे रहे हैं। तो एक्साइज ड्यूटी का जो फ़ायदा पिछले बार हो रहा था, एक्साइज ड्यूटी का रेवेन्यू कम हो गया इस बार, इसलिए जो एक्सपेंडिचर है वो भी कम हो गया और रेवेन्यू है वो भी कम हो गया। बस ये याद रखिएगा, जो इंटरनेशनल प्राइसेज हैं ऑयल के मिडिल ईस्ट से वो बढ़ गए हैं, इसलिए हमारा टैक्स रेवेन्यू कम हो गया, एक्साइज ड्यूटी कम हो गया है।
और एक जो इस बार किया गया टैक्स स्लैब को बढ़ा दिया, यानी घटा दिया, मतलब एक दायरे में और दूसरे दायरे में बढ़ा दिया। 2.5 टू 5 लाख इनकम, जिसकी एनुअल इनकम जितनी है, पहले 10% टैक्स देना पड़ता था, अब 5% टैक्स देना पड़ता है। तो ये कहते हैं जिन्होंने आर्टिकल लिखा कि देखिए ये बात कुछ कुल मिला के वैसे तो सही है, लेकिन एक तरह से डिसकंटिन्यूस आ गया। अब सोच के देखिए, 2.5 लाख से 2.5 लाख से 5 लाख दिन की इनकम है, उनको 5% टैक्स देना पड़ रहा है, क्योंकि पहले कम कर दिया, आधा कर दिया, पहले 10% देना पड़ता था। लेकिन अब 5 से 10 लाख जिनकी इनकम है उनको 20% देना पड़ता है। तो सोच के देखिए, एकदम से 4 गुना टैक्स ज़्यादा देना पड़ता है अगर आपकी इनकम थोड़ी सी 5 लाख से ज़्यादा हो गई तो। तो एक तरह से लोग तो यूं ही सोचेंगे ना, एक मोटिवेशन नहीं आता। लोग सोचेंगे यार 5 लाख से ऊपर इनकम होगी तो टैक्स और ज़्यादा बढ़ जाएगा, इतना सारा टैक्स देना पड़ेगा, इससे अच्छा लिमिट में ही काम करते हैं, लिमिट में ही खाते हैं। मतलब कई लोगों की सोच होती है ऐसे। और दूसरी अगर बात करें तो फिर गवर्नमेंट ने एक बढ़ाया भी था, 50 लाख से 1 करोड़ के बीच में इनकम जितनी होती है उनके बीच में उन पे 10% जो सरचार्ज था वो बढ़ा दिया था। तो ये कहते हैं कि देखिए इससे काम नहीं चलेगा, काम चलेगा कि आपको टैक्स टू जीडीपी बढ़ानी पड़ेगी। टैक्स टू जीडीपी बढ़ाने के लिए आपको और काफ़ी सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। कौन कौन सी चीज़ें करनी पड़ेंगी वो देखते हैं। यहाँ पे देखिए कॉर्पोरेट टैक्स, एक सेकेंड, यहाँ पे सबसे पहले इन्होंने कहा कि देखिए जो आप बार बार टैक्स रेट्स को घटाते हो आप उनको मत घटाइए। दूसरी बात ये करते हैं कि नेशनल इनकम का जितना भी शेयर है वो टैक्स के दायरे में आना चाहिए। तीसरी बात ये कहते हैं कि कंप्यूटराइजेशन है वो बढ़ना चाहिए ताकि कोई भी टैक्स को चोरी ना कर सके। KYC requirements, know your customer requirements, इसको भी पूर्णतः फॉलो होना चाहिए ताकि टैक्स दायरे में सारे आ सके, उनका अच्छे से मॉनिटरिंग और स्क्रूटिनाइजेशन हो सके। पेनल्टीज, अगर कोई देखिए कैश ट्रांजैक्शंस करता है 3 लाख से ऊपर, जो कि सरकार ने किया भी है ऐसा प्रावधान, उन पे फाइन लगना चाहिए, ये तो सरकार ने कर दिया। तो ये 6-7 पॉइंट्स हैं, 5-6 पॉइंट्स हैं, इनको याद रखिएगा। और गवर्नमेंट ने देखिए 10% की जो स्लैब थी गवर्नमेंट को एक तरह से चेंज नहीं करना चाहिए था, 2.5 लाख से और 5 लाख के बीच में जो गवर्नमेंट ने कम कर दिया, इसको घटा के 5% कर दिया। इनके अनुसार में गवर्नमेंट को 2 लाख से 2.5 लाख के बीच में 5% टैक्स लगाना चाहिए था, ऐसा इन्होंने कहा कि तब मानते कि गवर्नमेंट है कुछ, मतलब ऐसे अपनी बात में इस सेंस एसेंस में ये बता रहे हैं। कॉर्पोरेट टैक्स भी घटा दिया सरकार ने। 50 करोड़ की ऐसी स्मॉल कंपनीज जिनकी टर्नओवर 50 करोड़ से कम है उनके लिए सरकार ने टैक्स 30% से घटा के 25% कर दिया। तो इस बात का भी कहते हैं एक, एक तरफ तो ये सही है क्योंकि नोटबंदी के बाद में इस सेक्टर पे सबसे ज़्यादा असर पड़े, पड़ता, पड़ा था और ये सेक्टर सबसे ज़्यादा जॉब्स को क्रिएट करता है। लेकिन दूसरी तरफ ये क्रिटिसाइज भी करते हैं इस बात को, कहते हैं कि ये रिग्रेसिव है। अब कहते हैं कि देखिए कंपनीज जो होती हैं उनको मोटिवेशन नहीं रहेगा, वही बात ये है कि 50 करोड़ से ऊपर टर्नओवर जाएंगे तो हमें टैक्स ज़्यादा देना पड़ेगा। तो अब क्या करेंगे, कंपनीज बड़ी होते ही अपने आप को दो कंपनीज में डिवाइड कर देंगी, ऐसे टैक्स को बचाएंगी जो कम, बड़ी कंपनीज होती हैं वो छोटी छोटी कंपनी के ग्रुप्स में डिवाइड कर देगी ताकि उनको तीस परसेंट टैक्स ना देना पड़े, पच्चीस परसेंट टैक्स देना पड़े। जैसे ही पचास करोड़ से ऊपर गए दो कंपनीज बना दी, तो इस प्रकार से नुकसान हो सकता है।
आगे आता कि फार्मर्स के लिए भी कुछ खास हुआ नहीं बजट में, और सरकार ने कहा था कि डबल इनकम कर देंगे आने वाले पाँच सालों के अंदर अंदर में। एक साल बीत गया है लेकिन अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है। हालांकि बजटरी एलोकेशन है एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए चौबीस परसेंट बढ़ा दिया गया, मार्केट रिफॉर्म्स की भी बात कही गवर्नमेंट ने, और और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी थी, आपको याद होगा एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए इस बजट में। उसके अलावा मनरेगा के लिए जो एलोकेशन है वो भी बढ़ा दिया गया है। और पॉलिटिकल फंडिंग की बात करें तो दो तीन पॉइंट्स थे, याद होंगे आपको, याद होने चाहिए, देखना भूलना नहीं है बिल्कुल भी। बहुत बार डिस्कस किया था हमने बजट, ऐसे भूलने लगोगे तो काम चलेगा नहीं। अब देखिए पॉलिटिकल फंडिंग में आपको याद होगा इलेक्ट्रल बॉन्ड आए थे कि कोई भी फंड देश के उसका नाम एनोनिमस रहे, और दूसरी तरफ पॉलिटिकल फंडिंग में जो लिमिट थी बीस हज़ार से कम करके दो हज़ार कर दी थी, यानी दो हज़ार से ऊपर कोई भी चंदा देगा पॉलिटिकल पार्टीज़ को तो उसको नाम दिखाना पड़ेगा पॉलिटिकल पार्टीज़ को कि हमें चंदा कहाँ से मिला। और बाद में ये कहते हैं कि ये जो स्टेप्स हैं वो सफिशिएंट नहीं है, यानी इनकी जो ऑडिटिंग होनी है वो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के जनरल के द्वारा होनी चाहिए। काफ़ी हमने इनके पॉइंट्स भी क्रिटिसाइज़ किए थे, याद होगा आपको कि बीस दो हज़ार से यानी बीस हज़ार से दो हज़ार जो लिमिट कम करी है कोई फ़ायदा इसका होगा नहीं, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज अब दो हज़ार से नीचा दिखा देंगे अपना चंदा जो है सारे के सारा, लेकिन नाम तो फिर भी एनोनिमस रहेंगे। दूसरा इलेक्ट्रल बॉन्ड की भी हमने बात करी थी, इकोनॉमिक्स टाइम्स का आर्टिकल था, उसने कहा था कि जरूरत ही क्या है कि एक तरह से तो जनता से लेनी चाहिए, कॉर्पोरेट जो फंडिंग है वो कम नहीं होगी और जितनी फंडिंग पॉलिटिकल पार्टीज़ को आनी चाहिए वो सब रजिस्टर होनी चाहिए और वो जनता से ज़्यादा से ज़्यादा आनी चाहिए। जीएसटी की अगर बात करें तो देखिए इनडायरेक्ट टैक्स जो है वो चेंज नहीं किए गए, क्योंकि एक तरह से एक सितंबर को तो जीएसटी आने ही वाला है, तो बजट में क्या तो चेंज करते हैं। और जो चेंज करेंगे आपको पता है जीएसटी की काउंसिल है, उसमें तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है सिर्फ एक मेंबर है, तो जीएसटी की काउंसिल्स में टैक्स रेट्स डिफाइन किए जाएंगे। लेकिन एक बात जो निकल कर आ रही है कि जो जीएसटी के टैक्स रेट्स हैं वो एक तरह से सही नहीं है और कुछ प्रॉब्लम्स हैं उन टैक्स रेट्स में, उनको रेक्टिफाई किया जाना आवश्यक है। तो वे फॉरवर्ड क्या है? देखिए वे फॉरवर्ड ये है कि बजट जो है बिग बैंग बजट नहीं है डी, लेकिन नोटबंदी के बाद में हमें एक तरह से टाइम की आवश्यकता है और एक तरह से शांति की आवश्यकता है कि देखें हमारी इकोनॉमी किस प्रकार से काम कर रही है, उस हिसाब से बाद में स्टेप उठाए जा सकें। और यही तो करता है वो बजट, वही करता है टाइमली आने वाले दिनों में किस प्रकार की हमारी पॉलिसीज होनी चाहिए उस हिसाब से ज़मीन तैयार कर रहा है ये बजट। चलिए आगे के आर्टिकल की तरफ चलते हैं। ये आर्टिकल देखिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन बात जो है इनकी इसमें एक ही बात है, उसको घुमा फिरा के ये कहते हैं। देखिए ये एक एग्जाम्पल से अपने आर्टिकल की स्टार्ट करते हैं, थोड़ा मैं आपको एग्जाम्पल भी बता देता हूँ, आप अपने ऐसे में यूज कर सको तो। फैकेट होता है बहाना, फाइनेंस एंड बहाना। देखिए ये कहते हैं कि पूरा जो ग्लोब है हमारा, यानी पूरी दुनिया, मान लीजिए ये दुनिया है, इसमें जो देश हैं एक तरह से घरों में डिवाइडेड देश हैं। ये मान लीजिए यूएस, कनाडा, ये हमारे इंडिया, पाकिस्तान, ये सारे देश हैं। तो ये कहते हैं कि देखिए एक स्टॉर्म यानी तूफान आ रहा है, तूफान आ रहा है इस पूरी धरती पर। तूफान का नाम क्या देते हैं? तूफान का नाम है फाइनेंशियल कैपिटल।
फाइनेंशियल कैपिटल समझते हो क्या होता है? फाइनेंशियल कैपिटल होता है कोई भी चीज़ की, यानी इक्विटी मान लीजिए, डेट मान लीजिए, उधारी मान लीजिए, एफआईआई मान लीजिए, या फिर एफ कुछ भी मान लीजिए, एफडीआई मत मानिए, यानी वो मत मानिए जो आ, उसको छोड़ के, यानी जो हम इंडस्ट्रियल से इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं, यानी ईंट और पत्थर से हम एक पूरी बिल्डिंग बनाते हैं, पूरी इंडस्ट्रीज इस्टाब्लिश करते हैं, उसको छोड़ के ये सब जो यानी डिजिटल मनी जो होती है उसको कहते हैं फाइनेंशियल कैपिटल, जिससे हम बहुत कुछ कर सकते हैं लेकिन करते नहीं हैं। और फाइनेंशियल स्पेकुलेशन मान लीजिए, फाइनेंशियल स्पेकुलेशन जिससे एफआईआई आती है हमारी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करती है, समझ गए। तो ये कहते हैं स्टॉर्म यानी तूफान है फाइनेंशियल कैपिटल का। ये कहते हैं कि इस तूफान को जब आ रहा है ये पूरी दुनिया के ऊपर से जा रहा है, पूरी दुनिया के ऊपर से जा रहा है, और इस धरती की एक एक्सेप्शन बताते हैं, इस धरती की छतें नहीं हैं, समझ गए। इस पर जितने भी हैं घर जो हैं, जिनको यानी देश कहते हैं ये, उन घरों यानी उन देशों की छतें नहीं हैं और लेकिन खिड़कियां हैं। तो ये कहते हैं कि देखिए पूरा तूफान पूरी दुनिया के ऊपर से जा रहा है और सभी देशों के ऊपर छत नहीं है, यानी सभी देशों को फाइनेंशियल कैपिटल का जो तूफान है वो तंग कर रहा है, लेकिन पूरे देश जो है वो रिएक्ट कैसे कर रहे हैं, वो छत तो है नहीं और खिड़कियां बंद करके अपने लोगों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। अब मैं आपको समझाता हूं क्या कहना चाहते हैं ये। ये कहना ये चाहते हैं कि दिक्कत है वो फाइनेंशियल कैपिटल की है, और ट्रंप जैसे लोग करते क्या हैं, जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, वो लोगों को अपने देश में आने से रोकने, यानी वो सोचते हैं कि अगर पूरे बाहर के देशों को आने से रोक दिया जाए यानी एच वन वीजा, तो उससे क्या होगा, हमारे देश के लोग बच जाएंगे। और जबकि ऐसा नहीं है, दिक्कत लोगों की नहीं है, दिक्कत है फाइनेंशियल कैपिटल की, समझ गए। कहने का मतलब साफ साफ यही है, अगर समझ ना भी आया तो भी लोगों को रोकने से कुछ फर्क पड़ेगा नहीं, जिस प्रकार से ट्रंप रो, रोक रहे हैं एच वन वीजा में। और जो अगर रोकना है तो आप फाइनेंशियल कैपिटल को रोकिए, जिस प्रकार से स्पेकुलेशन होती है। तो शुरू में ये कहते हैं कि देखिए 1980 में था वो क्लासिकल लिबरलिज्म की मौत हो गई। क्लासिकल लिबरलिज्म क्या होता है? क्लासिकल लिबरलिज्म जो होता है एक आइडियोलॉजी होती है। ये आइडियोलॉजी आप कह सकते हो कि पॉलिटिकल राइट्स की बात करती है, इंडिविजुअलिज्म की बात करती है कि सबको कमाने का हक है, लीजर फेयर की बात करते हैं कि मार्केट की इकोनॉमी है वो सब कुछ डिसाइड करेगी, गवर्नमेंट का कुछ लेना देना नहीं है। मतलब कहने का मतलब है ये पूरी लिबर्टी की बात करती है, पूरी फ्रीडम की बात करती है कि सारे अपना अपना बिजनेस करें, गवर्नमेंट उसमें इंटरफेयर ना करें, कोई अमीर हो कोई गरीब हो, सरकार को कोई लेना देना नहीं है, सरकार ना टैक्स लगाए ना कुछ करे, सरकार का काम सिर्फ सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है। इस तरह की आइडियोलॉजी है लिबरलिज्म। ये 1930 से पहले आई थी। एडम स्मिथ, एडम स्मिथ ने कंसेप्ट दिया था hidden hidden hand. Hidden hand का मतलब ये होता है कि सारे पूरी दुनिया में अपना अपना फायदा सोचें तो पूरी दुनिया का फायदा ऑटोमेटिक हो जाएगा, समझ गए। और उसके बाद में आया आइडियोलॉजी, उसके बाद में आया वेलफेयर आइडियोलॉजी। देखिए 1930 में ना काफ़ी एक तरह से रिसेशन आया था, आपको याद होगा ग्लोबल रिसेशन आया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में। काफ़ी अमीर और गरीब की खाई काफ़ी बढ़ गई थी, असमानताएं काफ़ी बढ़ गई थी। उसके बाद में स्टार्ट हुआ वेलफेयर इकोनॉमिक्स, जो कीन्स की पॉलिसी है, कीन्स की आइडियोलॉजी है। तो इन्होंने कहा कि नहीं, हम क्लासिकल लिबरलिज्म की आइडियोलॉजी पर नहीं चल सकते और सरकार को ध्यान देना होगा। तो उसी के बाद में आपको याद होगा हमने राइट्स देने स्टार्ट किए। हमारे खुद के संविधान में देख लीजिए, हमने डीपीएसपी में कितने सारे राइट्स दे रखे हैं। वेलफेयर इकोनॉमिक्स की तरफ हमने ध्यान दिया। लेकिन बाद में देखिए वेलफेयर इकोनॉमिक्स से क्या हुआ कि एक तरह से कर्जा काफ़ी हो गया सरकारों पर। अगर यूके की बात करें, यूएस की बात करें, तो इन पे काफ़ी काफ़ी कर्जा हो गया, काफ़ी काफ़ी राइट्स दे दिए इन्होंने अपने अपने जनता को। तो इन्होंने जो मार्गरेट थैचर थी, ये बातें आपको थोड़ी अजीब लग रही होंगी, लेकिन बार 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 इनको डिस्कस करेंगे ना तो बिल्कुल आपको याद हो जाएंगी और इंपॉर्टेंट बातें हैं ये हर लिहाज से, मतलब पूरी दुनिया में कैसे कैसे हमारी टाइमलाइन हुई उस हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। समझ गए? पहले क्लासिकल लिबरलिज्म आया कि अमीर गरीब जो है अपनी किस्मत के हिसाब से है, गवर्नमेंट को कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन 1930 के बाद में ये बातें छोड़ दी गई। जो बाद में ये बातें प्रचलित हुई, फेमस हुई, ये बातें कि गवर्नमेंट को वेलफेयर करने की आवश्यकता है और गरीब लोगों को उनकी किस्मत पर नहीं छोड़ा जा सकता। लेकिन उससे सरकार पर काफ़ी कर्जा हो गया, काफ़ी करप्शन हो गया। फिर 1990 के आसपास दोबारा यही रियलाइज़ हुआ कि देखिए वेलफेयर वुलफेयर नहीं करना चाहिए, सरकार का काम वेलफेयर करना नहीं है, सरकार का काम सिर्फ रेगुलेट करना है। याद होगा अपने इंडिया में भी एलपीजी के रिफॉर्म आए कि रेड टेपिज्म खत्म कीजिए, इंस्पेक्टर राज खत्म कीजिए, गवर्नमेंट को कुछ लेना देना नहीं है, प्राइवेट कंपनीज को आने दीजिए। फिर यानी ये दोबारा कंसेप्ट आया नियो लिबरलिज्म। तो अब ये कहते हैं ट्रंप की नियो लिबरलिज्म है, ये नाम नाम का है, यानी अब ये ट्रंप जैसे देश हैं जो काफ़ी, यानी ट्रंप अब जैसे इंटरफेयर कर रहे हैं अमेरिका के अंदर में, वैसे इंटरफेयर कर रहे हैं सारे देश, और जबकि इनको नहीं करना चाहिए। नियो लिबरलिज्म यानी दोबारा से जो आया था मार्केट इकोनॉमी होनी चाहिए, एलपीजी रिफॉर्म्स हमारे देश में भी आए थे कि गवर्नमेंट को कुछ लेना देना नहीं है, जहां मर्जी आए प्राइवेट कंपनीज ट्रेड कर सकें, आपस में दोनों देशों के बीच में भी ट्रेड हो सकें, तो ये सारी बातें थी। लेकिन ये कहते हैं कि वो हुआ नहीं, आखिरकार नाम नाम का है, वो कुछ खास काम नहीं कर रहा। अब क्या करते हैं, नियो लिबरलिज्म यह बिलीव करता है कि गवर्नमेंट को तभी हमारी इकोनॉमी में इंटरवीन करना चाहिए तब या तो बैंक खतरे में हो, फाइनेंशियल कैपिटल्स जो है उनको पैसा चाहिए हो, यानी अमीर लोगों से टैक्स लो या फिर जनता से टैक्स लो इन और इन बैंक्स को दे दो, इस प्रकार की आइडियोलॉजी। जबकि ये मेजर शिफ्ट है, ये नियो लिबरलिज्म में ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। और फिर ये बात करते हैं फाइनेंशियल स्पेकुलेशन की। फाइनेंशियल स्पेकुलेशन आप वही मान लीजिए एफआईआई वगैरह जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हमारी शेयर मार्केट में लगाते हैं, उस प्रकार की जो जो ये है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस कह सकते हो या फिर इक्विटी भी कह सकते हो, कुछ भी कह सकते हो आप इनको। तो ये कहते हैं मेजर खतरा जो है इनसे है, और ये जो है ये जॉब्स में ले रहे हैं, यानी अमीर अमीर लोग ये यहाँ से पैसा कमाते हैं और अमीर और ज़्यादा अमीर हो रहे हैं, गरीब और ज़्यादा गरीब हो रहे हैं। इसकी तरफ कोई भी ध्यान नहीं देता, ध्यान देते हैं सिर्फ लोगों की तरफ। लोग कहते हैं कि हम लोगों को नहीं आने देंगे, ट्रंप जैसे कहते हैं, प्रोटेक्शनिस्ट की पॉलिसी अपनाते हैं, जबकि रोक लगानी चाहिए इन पे, फाइनेंशियल कैपिटल पे। अब यहाँ पे देखिए, और इंडस्ट्रियल कैपिटल जो होती है वो हमेशा अच्छी होती है। यानी देखिए इंडस्ट्रियल कैपिटल का मतलब ये है कि हमारी जैसे टीसीएस जैसी कंपनीज हैं, वहाँ पे जाती हैं, वहाँ पे काम करती हैं, तो इससे कुछ खास फर्क पड़ता नहीं है वहाँ पे, बल्कि तो इंडस्ट्रियल कैपिटल है, प्रोजेक्ट्स ही तो ले रहे हैं आपके, काम ही तो कर रहे हैं, बल्कि अमेरिकन को भी हायर कर रहे हैं, और इससे कुछ खास नुकसान नहीं है। आप पूरी प्रॉब्लम को समझ नहीं रहे हो।
और बाद में इंडिया की भी बात करते हैं कि नोटबंदी एक अच्छा स्टेप हो सकता है, लेकिन इससे फाइनेंशियल कैपिटल और भी बढ़ेगी, यानी ब्लैक मनी लोगों ने जमा कर दी होगी जो अपने स्विट्ज़रलैंड के अकाउंट्स है वहाँ पर, तो इससे जो है फाइनेंशियल कैपिटल ज़्यादा बढ़ेगी, इंडस्ट्रियल कैपिटल कम बढ़ेगी। तो फिर ये बात कहते हैं कि वही कि जो फॉरनर्स को आने नहीं देना चाहते या फिर जीनोफोबिया है, दूसरे जो देशों के खिलाफ में जो एक नफ़रत है, और उस ये सब जो चीज़ें हैं वो फाइनेंशियल कैपिटल के कारण में है, और इन देशों की हिम्मत नहीं है कि वो फाइनेंशियल कैपिटल को टैकल करें या फिर उनसे सामना करें, और ये सिर्फ नाम नाम की बातें करते हैं। इस तरह का ये पूरा आर्टिकल था, अजीब आर्टिकल था ये थोड़ा, मतलब बात इनकी यही है, फाइनेंशियल कैपिटल है वो बेकार है, इंडस्ट्रियल कैपिटल है वो अच्छी है, और जो ट्रंप कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। तीन बातें हैं, ये याद रख लीजिए। पता नहीं आप यूँ सोच रहे हो, <laughs> आपको मन में यूँ चल रहा होगा वो थ्री इडियट्स में नहीं आता कि कहना क्या चाहते हो, <laughs> लेकिन ये आर्टिकल जिन्होंने लिखा है वो पता ही नहीं क्या कहना चाहते हैं। लेकिन बस तीन बातें इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं था। देखिए आगे जो आर्टिकल है ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। यूएस ने देखिए जो पाकिस्तान के डिप्टी सीनेटर थे उनको वीज़ा नहीं दिया यूएस में विजिट करने के लिए। वो न्यूयॉर्क विजिट करना चाहते थे, इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन थी वहाँ पे यूनाइटेड नेशंस में। तो अब देखिए और भी सात देशों में यूएस ने रोक लगा दी कि वहाँ पे सात मुस्लिम देशों से नागरिक नहीं आ सकते। तो और भी देखिए अब बात यह है कि अब यूनाइटेड नेशंस है वो तो अमेरिका के अंदर में है, लेकिन अब यूएस ने रोक लगा दी कि वहाँ उन देशों से हमारे देश में लोग नहीं आ सकते, तो फिर यूनाइटेड नेशंस में वहाँ का समिट अटेंड करने के लिए लोग जाएंगे कैसे? तो अब ये कहते हैं, इकोनॉमिक्स टाइम्स का आर्टिकल कहता है कि अब समय आ गया है कि आप यूनाइटेड नेशंस को शिफ्ट कर दीजिए यूएन से और किसी जगह पे। और अब फिर बात आती है कि देखिए लेकिन अगर शिफ्ट करेंगे तो यूएन का तो काफ़ी कंट्रीब्यूशन रहता है यूनाइटेड नेशंस के अंदर में, 22% जो है रेगुलर बजट में कंट्रीब्यूशन है, 28% है जो उनकी पीस कीपिंग फोर्सेज है वहाँ पे उनमें कंट्रीब्यूशन है। तो फिर कहते हैं कि देखिए कोई रीज़न है नहीं कि सभी, अब टाइम आ गया कि सभी देशों को थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करना चाहिए और सिर्फ यूएस पे डिपेंड नहीं रहना चाहिए हमें। यूएस के पॉलिटिशियंस और वहाँ की मीडिया तो बार बार यही धमकी देती है, ब्लैकमेल करती है कि हम यूएस को फंड नहीं देंगे। तो अब देखिए अब एक एक बात यहाँ पे ये आती है, अगर यूएन को संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड नेशंस को अगर शिफ्ट किया जाए तो कहाँ पे शिफ्ट किया जाए? शिफ्ट किया जाना चाहिए। वैसे एक तो देखिए नेचुरल चॉइस अगर निकल कर आती है तो वो तो स्विट्जरलैंड निकल के आती है, क्योंकि स्विट्जरलैंड आपको पता है न्यूट्रल कंट्री है, काफ़ी सारे यूनाइटेड नेशंस की जो ऑर्गेनाइजेशंस है वो यूएन में है, न्यूट्रल है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है, कैपेसिटी भी है सिक्योरिटी प्रोवाइड करने की। या फिर दूसरा ऑप्शन आए तो चाइना आता है, चाइना के पास में आज बहुत सारा पैसा है, अगर चाइना में यूनाइटेड नेशंस जाता है तो चाइना पैसा भी दे सकता है यूनाइटेड नेशंस को। लेकिन देखिए असली जो आइडियल ऑप्शन हो सकता है वो है हमारा भारत, हमारा हिंदुस्तान, हमारा इंडिया। और हमारा देखिए कंट्री काफ़ी डाइवर्स है और एक्सट्रीम वेदर भी नहीं है यहाँ पे, ठीक ठीक वेदर है बढ़िया, और वेल कनेक्टेड है पूरे वर्ल्ड में, बीच बीच में है, और प्रजातंत्र लोकतंत्र यहाँ पे है, वैल्यूज़ भी अच्छी हैं हमारी, अच्छा खाना है यहाँ पे, और बीचेस भी अच्छे हैं, हॉस्पिटैलिटी हमारी अच्छी है, अतिथि देवो भव का कंसेप्ट है हमारे इंडिया में, एंशिएंट कल्चर है हमारा, और इंटीग्रेट ब्यूरोक्रेसी मतलब कैपेबल ब्यूरोक्रेसी है, प्रोवाइड भी कर सकता है आपको सारा जो मैकेनिज्म जो इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो लेकिन बात अब यह उठती है, ये बातें तो सब ठीक है, क्या इंडिया अफोर्ड कर सकता है यूएन को? देखिए वो बातें तो चलती रहेंगी, अफोर्ड कर सकता है कि नहीं कर सकता। हमारे ग्लोबल पावर बनने के एम्बिशंस हैं तो डेफिनेटली हमें एक तरह से प्रपोजल तो रखना ही चाहिए। और दूसरा, अगर शिफ्ट हुआ तो हुआ होगा कहाँ पे? अब जगह तो है नहीं, दिल्ली मुंबई यहाँ तो जगह है नहीं। तो बात आती है कि कहते हैं कि एक नया टाउन बना दिया जाए यूएन के लिए, वो टाउन हर चीज़ में नया हो, नया एयरपोर्ट वहाँ पे हो, नई रेल हो, कनेक्टिविटी हो अच्छी। और अब अगर ऐसा कुछ इंडिया करेगा तो इंडिया को ग्लोबल फंड्स भी मिल सकते हैं ऐसा करने के लिए। तो ये पूरा आर्टिकल था, काइंड ऑफ अच्छा आर्टिकल था ये, मतलब अच्छा सा कंसेप्ट था, हम लिख सकते हैं कहीं भी। अगला जो आर्टिकल है टैक्स से रिलेटेड है। देखिए नोटबंदी के बाद में लोगों ने पैसा जमा कराया भारी मात्रा में बैंक अकाउंट्स के अंदर में, और अब सरकार यानी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट सीबीडीटी उनकी छानबीन कर रहा है कि जो पैसा जमा हुआ है बैंक अकाउंट्स में क्या वो सही है। तो उसमें उसके बारे में ये आर्टिकल है छोटा सा। ये कहते हैं कि देखिए फॉर्मल नोटिस जो भेजे जा रहे हैं उनको भेजने की आवश्यकता नहीं है, सरकार को ये नहीं भेजने चाहिए, क्योंकि मार्च अप्रैल में तो वैसे ही इनकम टैक्स के रिटर्न भरने वाले हैं, तो तब अपना अपना डिस्क्लोजर कर देंगे लोग कि हमारे हमने जो पैसा जमा कराया वो कहाँ से आया। तो एक तरह से अब सरकार को डराने की आवश्यकता है नहीं लोगों को। और ये बाद में बताते हैं कि जो डिपॉजिट का साइज़ था वो 5.03 lakhs in 1.09 crore accounts, और 5 करोड़ रिटर्न्स भरे जाते हैं हर साल, और उसमें से एक परसेंट से भी कम है उनको स्क्रूटनाइज किया जाता है। और एक तरह से ये एक्सरसाइज है काफ़ी लेंथी है, तो सरकार को ऐसा मैकेनिज्म बनाना चाहिए कि सिर्फ कंप्यूटर है वो अपने आप ही पूरी की पूरी जो रिटर्न्स है उनको स्क्रूटनाइज कर ले और मॉनिटरिंग कर ले। यानी टैक्स अथॉरिटीज़ और जनता के बीच में जो टैक्स रिटर्न्स फाइल करते हैं उनके बीच में जो है इंटरेक्शन काफ़ी कम होनी चाहिए। ये कहते हैं कि इस प्रकार से सरकार डराएगी तो काफ़ी काउंटर प्रोडक्टिव हो सकता है, और वही बात है इंटरफेस काफ़ी कम होना चाहिए। अगला जो आज का हमारा आर्टिकल है वो सी राजा मोहन का आर्टिकल है। देखिए इस आर्टिकल में क्या कहते हैं सी राजा मोहन, इंटरेस्टिंग बात ये करते हैं। ये कहते हैं कि देखिए अब एक एक्सोन कंपनी है, अमेरिका की बहुत बड़ी प्राइवेट कंपनी है एक्सोन, इनके जो चीफ थे, एक्सोन कंपनी के चीफ थे, अब वो ट्रंप के एडमिनिस्ट्रेशन में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बन गए हैं, यानी मिनिस्टर बन गए हैं ट्रंप के एडमिनिस्ट्रेशन में ये, यानी प्राइवेट कंपनी के। तो ये तुलना करते हैं हमारे देश से, क्या आप एज्यूम कर सकते हो कि जनता किस प्रकार से रिएक्ट करेगी अगर अंबानी या फिर अदानी ये लोग हमारी, अगर हमारी, अगर आप कह सकते हो कि मोदी के एडमिनिस्ट्रेशन में शामिल हो जाएं, कैबिनेट में शामिल हो जाएं तो, तो कहते हैं नहीं हमारे देश में ऐसा मुमकिन है नहीं, लेकिन ये होना चाहिए। सी राजा मोहन कहते हैं ऐसा होना चाहिए, क्योंकि बिजनेसमैन या फिर टेक्नोक्रेट्स को जब शामिल किया जाता है सरकार के अंदर में तो काफ़ी एक तरह से अलग सोच इनकी होती है। अब बात करें तो देखिए दूसरे दुनिया यानी दूसरे देशों में हम जो प्रोजेक्ट्स चलाते हैं, जैसे श्रीलंका में प्रोजेक्ट्स चलाते हैं या फिर और भी कहीं प्रोजेक्ट्स हम चलाते हैं, अगर देखिए ये एक अलग नज़रिए से उन प्रोजेक्ट्स को हैंडल करेंगे और अलग से अपने बिजनेस इंटरेस्ट हमारे देश के वहाँ पे बढ़ाएंगे, तो कहते हैं कि हमारे देश में कोशिश की गई है एक दो बारी।
राजीव गांधी के टाइम में अरुण नेहरू या फिर अरुण सिंह था, उनको शामिल किया गया था कैबिनेट के अंदर में। तो उस उस टाइम पर उसके बाद में, लेकिन ये सिर्फ एक एक्सेप्शन था, बार बार इसे नहीं किया गया। और भी ये कहते हैं यूएस में तो हमेशा होता है, यूएस में तो जो जीएम मोटर्स के चीफ थे उनको भी कैनेडी जो वहाँ पे अमेरिका के राष्ट्रपति उनके कैबिनेट में शामिल किया गया था। और फिर ये कहते हैं कि हमारे एडमिनिस्ट्रेशन में तो कोई भी देख लीजिए आप, डिफेंस इस्टेब्लिशमेंट देख लीजिए या फिर इकोनॉमिक इस्टेब्लिशमेंट देख लीजिए, जो है वो काफ़ी ब्यूरोक्रेटिक है। और अब टाइम आ गया है, ये कहते हैं अब टाइम आ गया है कि दिल्ली और मुंबई को एक होना पड़ेगा। दिल्ली और मुंबई से क्या मतलब है? दिल्ली मतलब पॉलिटिक्स यानी पॉलिटिकल लीडर्स को, और मुंबई मतलब फिनेंशियल लीडर्स को, फिनेंशियल लीडर यानी बड़े बिजनेसमैन, कि हमारे देश के हितों के लिए ये एक तरफ आएँ और बिल्कुल अपने इंटरेस्ट ना देखते हुए देश के हितों को देखें। और ना सिर्फ दिल्ली और मुंबई बल्कि बेंगलोर को भी एक साथ आना पड़ेगा। बेंगलोर बोले तो टेक्नोलॉजी, यानी टेक्नोलॉजी प्लस में पॉलिटिक्स प्लस में फिनेंशियल यानी पैसा, पैसा पॉलिटिक्स और टेक्नोलॉजी, जब ये तीन एक साथ मिल जाएंगे तब हमारा देश बहुत आगे बढ़ेगा। तो इस प्रकार की बात कर रहे हैं, तो याद रखिएगा हमेशा, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है सी राजा मोहन का। ऐसे लिखना, ऐसे कोई आ जाए ना तो ऐसे लिखना, यहाँ पे ये बीच का जो है ये दिल्ली, ये मुंबई और ये बेंगलोर, यानी पैसा प्लस में पॉलिटिक्स प्लस में टेक्नोलॉजी, ये एक साथ जब आ जाएंगे तीनों, हमारा देश बहुत ग्रो करेगा और अभी इनको एक साथ आने की आवश्यकता है। तो आज की डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.